मौसम विभाग द्वारा भारी बारिश की भविष्यवाणी के अनुसार जहां पिछले चार दिनों से लगातार बारिश हो रही है, जिससे जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है, वहीं 14 तारीख की रात करीब दो बजे बिजली गिरने से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। गढ़ी शहर में कई घरों में पानी भर गया है और कई घर गिर गए हैं। तेरह जुलाई को दिन भर लगातार हो रही बारिश से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया। चौदह जुलाई को दोपहर करीब दो बजे बिजली के रूप में भारी बारिश के कारण अधिकारी कॉलोनी सदाशिव वाघरे, अंबेडकर वार्ड रफीक शेख के घर से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया व वार्डन सरपे के घर के निचले इलाके में घर में पानी घुस जाने से नुकसान हुआ है और सुबह से ही पानी निकालने के लिए रहवासियों को काफी मशक्कत करनी पड़ी। वासुदेव धोडरे, गोठा नानाजी वंसेकर के घर की दीवार, स्वप्निल लातेरे, देवनाथ उंदीरवाड़े, मोहन पिपारे, कविता गोलेत, रविंद्र बासेकर, सोमाजी सत्तर, रामदास सत्रे, युवराज सिदाम, दिलीप नेतम, प्रकाश उंदरीवाड़े, धनराज के घर भारी बारिश के कारण क्षतिग्रस्त हो गए। चामोर्शी शहर में आज गोलाइत के घर की दीवारें गिर गईं तो निचले इलाकों में पानी टपकने से हजारों की जान चली गई, जबकि नगर पंचायत उपाध्यक्ष चंद्रकांत बुरांडे, निर्माण अध्यक्ष वैभव भीवापुरे, जलापूर्ति अध्यक्ष सुमेध तुरे, बाल कल्याण अध्यक्ष प्रेमा इंचवार, एनपी पार्षद स्नेहा सतपुते ने वार्ड का चक्कर लगाते हुए नागरिकों से बातचीत की। तो तलाती नरेंद्र मेश्राम और कालिदास मानवागड़े ने ढहे हुए मकान का पंचनामा कर तहसीलदार चामोर्शी को नुकसान की रिपोर्ट सौंपने जा रहे हैं। बीती रात हुई भारी बारिश के कारण चामोर्शी तालुका में आष्टी पुल, चामोर्शी से गढ़चिरौली मार्ग पर शिवनी नाला पुल और नवनिर्मित गोविंदपुर नाला पुल में जल जमाव हो गया और पानी के निचले स्तर में प्रवेश करने के कारण गढ़चिरौली मार्ग बंद हो गया। पुल के सामने का क्षेत्र भी क्षतिग्रस्त हो गया। चामोर्शी से BCN NEWS के लिए बबन वडेट्टीवार की रिपोर्ट।